चाहे कपड़े हो, ग्रोसरीज हो, दवाईया हो, या हो कोई भी घर का अन्ने समान और आपको चाहिए हो इंस्टेंट डिलीवरी अभी डाउनलूड करिए बिग ब्लिस एप, बिग ब्लिस एप पहुँचाएगा सारा समान 10 मिनट में बिग ब्लिस एप खुशियों की अपनी दुखाएगा मिलेंगे, इसलिए किसानों ने मांग होने पर ही क्रिशी उपरज नहीं बेची अब सीजन के अंतिम चरण में किसानों को परिशानी का सामना करना पड़ रहा है सोयबीन की रिकॉर्ड कीमत के बाबजूत किसानों ने बिक्री के बजाए भंडारन पर ध्यान केंदिट किया था किसानों को उँची कीमत की उमीद भी थी खरीब सीजन के दोरान भारी बारिश ने सभी फसलों को नुकसान पहुचाया था लेकिन अरहर की फसल पर इतना असर नहीं पड़ा था अंतिम चरण में बेमौसम बारिश का सीधा प्रभाव फलियों पर पड़ा इससे उत्पादन में कमी भी आई इसके बाद किसानों ने उत्पादन घटाने के बावजूद बड़ी हुई दर मिलने पर ही उपज बेचने का फैसला किया था इसलिए वे भंडारन की नीती पर चल रहे थे वहीं सोयबीन और कपास को रिकॉर्ड कीमत मिली और भंडारन का फैसला सही साबित हुआ एक महीने पहले कपास की कीमत 11,000 रुपे प्रति कुईंटल और सोयबीन की कीमत 7,500 रुपे तक गई थी फिलहाल कपास का सीजन अपने अंतिम चरण में है अब फिर से किसानों ने अरहन और सोयबीन का स्टॉक कर लिया है तो कुछ किसान अब स्टॉक कर रहे हैं वहीं सोयबीन बजार में लेकर वे पहुच रहे हैं साथ ही उनका कहना है कि अब उम्मीद नहीं है कि कीमतों में बढ़ोतरी होगी इसलिए अभी बेशना ठीक नहीं होगा चरंबन तरीके से बिक्री से मिलेगा लाब किसान का उच दरों की उम्मीद में क्रिशी उपच का भंडारन कर रहे हैं यह बजार के अध्यन के लिए अच्छा है क्रिशी विशचग्यों का कहना है कि अब गर्मी के सोयबीन की आवक शुरू होगी ऐसे में किसान अपनी अच्छा उद्पादन भी मिला है तो बड़ी खबर में अभी बस इतना ही और अपडेट्स के लिए आप बने रहे हैं मार्के टाइम्स टीवी के साथ मुझे दीजे इजाज़त नमस्कार औरो ना के इस दौर में आपको नहीं जानवार बिग ब्लिस पहुंचाएगा सारा समान आपके घर दस मिनट के अंदर तुरंट डाउनलोड करें बिग ब्लिस एप खुशियों की अपनी दुका